यहाँ पर मैंने एक खीरा लिया है जिसे अच्छी से दो लिया है फिर इसे पील किया है पील करने के बाद इसे ग्रेट करेंगे और ग्रेट करने के बाद अब हम इसे इस टेनर की हेल्प से छान लेंगे और इसमें इसे खीरे का रस निकाल लेंगे अब जो हमारे पास एक से डिल चमच खीरे का रास है, इसमें करीब एक चमच एलोवेरा जेल और करीब तीन से चार बूंद, मैंने इसमें रोगन बदाम शरीन डाला है, और इन तीनों चीज को हमें अच्छे से मिक्स करना है, और यह हमें तब तक मिक्स करना है, जब तक यह खीरे का रास एक जेल की फ कर लें और उसके बाद इसे अपने फेस पर अप्लाई करें और इसे करीब दो मिनट की मसाद करें या इसे तब तक मसाद करें जब तक कि ये सकिन में अच्छे से अब्सोर्ब ना हो जाएं इससे सकिन में ठंडक बनी रहती है और ये बिल्कुल भी चिपचिवा नहीं है और